गुरु जी को प्रणाम और गुरु जी की सारी संगत को भी। गुरु जी के जन्मदिन की सबको बहुत बहुत बधाई। बहुत भाग्यशाली हैं हम सब कि गुरु जी ने हमें अपनी शरण में लिया और ये दिन आज हम सेलिब्रेट करते हैं, जिस दिन गुरु जी धरती पे आए और हम सब के लिए आए। हम अपने लिए तो हमें समझ भी नहीं है कि हम क्या करें या क्या ना करें, लेकिन गुरु जी को पता था कि कब किसको क्या, किस तरह की ब्लेसिंग देनी है, कब उनको आना है। हम पे दया की उन्होंने। हम तो पता नहीं कितने जन्मों से ऐसे ही भटक रहे होंगे या क्या होगा क्या नहीं होगा। बड़ी कृपा की और हम जैसे ही बन के आए, शरीर लिया और हम सबके कष्ट भी अपने ऊपर लिए, आज भी लिए जा रहे हैं। गुरु तो बहुत होते हैं, लेकिन गुरु जी जैसा बहुत मुश्किल है। बहुत से जन्मों के बाद ही शायद गुरु जी मिलते होंगे। बहुत लोग तपस्या भी कर रहे होंगे उस डिविनिटी के एक झलक पाने के लिए, लेकिन हम सबको गुरु जी अपने पास बिठा बिठाते हैं, सत्संग करवाते हैं, लंगर प्रसाद देते हैं, गाइड करते हैं और पूरा ध्यान रखते हैं हमारा भी, हमारी फैमिली का भी। और यहाँ से जाने के बाद हमारी रूह को कहीं पे कोई जवाब ना देना पड़े, सीधे गुरु जी के पास पहुँचे, गुरु जी के चरणों में जाएं। ये गुरु जी गाइड करते रहते हैं टाइम टू टाइम। बहुत भाग्यशाली हम सारे हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद आंटी, आज गुरु जी की, गुरु जी के जो सत्संग है उनको शेयर करने का मौका दिया आपने, और सिंगला अंकल का भी। देखिए, बहुत जोर जोर शोर से पहले से ही गुरु जी का बर्थडे मनाया जाता है। हमें याद है एक बार <clears throat> जून में हम गए हुए थे गुरु जी के पास, एम्पायर स्टेट में। तो गुरु जी ने हमें कहा था, आगे को हो गए, टांग पे टांग रखी हुई थी और आगे को हुए जब हम लाइन में लगे हुए थे मैं और डॉक्टर पुनीत, तो गुरु जी ने कहा था सौ गड्डी भर के आनी चाहिए कॉलेज तो इस बार सत्त जुलाई नू, सुनिया। और हम हम एकदम से हो गए थे कि सौ गाड़ी लाना बड़ी बहुत बड़ी बात होती है। सौ गाड़ी में ये एक एक बंदा थोड़े आएगा, तीन तीन चार चार तो कम से कम आएंगे। सौ लोग ही कह देते तो भी ठीक था, लेकिन गाड़ी बोला गुरुजी ने। और हम खुश तो बहुत हुए, लेकिन हमें टेंशन भी हो गई है कि भाई इतने बंदे इकट्ठे कहाँ से करेंगे। देखिए, गुरु अपने बर्थडे पे खुद बुला रहे हैं और ये भी कह रहे हैं कि औरों को लेके आओ। उस वक्त जब गुरुजी ये कह रहे थे हमें, तो जो लोग हमारे साथ गए सात जुलाई को, उनको तब पता भी नहीं होगा कि गुरुजी की कॉल वहां पे आ रही है। गुरुजी ने वहां पे उनको ब्लेस करने के लिए बुला लिया है। हमने अपने हिसाब से आके यहाँ वहाँ सत्संग किया, लोगों को जोड़ने की कोशिश की, ले जाने की कोशिश की, लेकिन गुरुजी ने उसी टाइम तय कर दिया था उनका आना।
तभी गुरुजी ने कहा, और हमने जितने लोगों से सत्संग हुआ उनको लेके गए गुरुजी की कृपा से, तो 134 लोग ही हम कर पाए। बड़ी कोशिशें की, बहुत कोशिशें की। गुरुजी शिव जी हैं, महाशिव हैं, और बहुत सत्संग सुनाए कि किसी तरह से कोई पिघल जाए, चल पड़े, या किसी की थोड़ी सी इंक्लिनेशन लगती थी कि भाई भगवान की तरफ है। अगर किसी ने टीका भी लगा रखा है, थोड़ी सी माला भी डाल रखी है, तो लगता था कि हाँ ये है भगवान की तरफ, थोड़ा बहुत इससे सत्संग कर लो, क्योंकि तीन चार सौ लोगों को इकट्ठा करना था, कैसे करते। मैंने अपने सारे रिश्तेदारों से बात कर ली, दूर दूर तक के भी उनसे भी बात कर ली, हाँ चलेंगे चलेंगे, कोई चला कोई नहीं चला। यहाँ डेंटल कॉलेज में सबके साथ सत्संग किया कि चलो भाई नीचे से लेके ऊपर तक जो भी हमें हमारे सामने आया सबके साथ। लेकिन गुरुजी की जैसी इच्छा 134 हम कर पाए और वहाँ जाना हुआ। लेकिन गुरुजी खुद बुलाते हैं, और आज तो बहुत लाइनें लग रही हैं, आज तो बात ही कुछ और हो गई है, उन दिनों की बात कुछ और थी, आज की बात कुछ और है। अब तो शायद किसी किसी को कहना भी पड़े या ना पड़े, लोग गाड़ियों पे स्टिकर देखते हैं गुरुजी के और आ, सोशल मीडिया पे देखते हैं तो जुड़ने लग जाते हैं। <clears throat> जितनी जोश के साथ ये सारे तैयारियां चल रही हैं एक हफ्ते से, मेरा एक दो दिन पहले भी कहीं पे सत्संग था, <clears throat> वहां पे भी ये मैंने बताया, ये फील भी किया मैंने एक्चुअली कि तैयारियां तो चलती है गुरुजी के बर्थडे की, और गुरुजी बहुत खुश भी होते हैं, लेकिन दिवाली भी होती है। दिवाली से पहले भी एक हफ्ता दस दिन पहले बहुत तैयारियां चलती हैं और बहुत कुछ होता है। घर का रख रखाव भी उन्हीं दिनों में होता है, साफ सफाइयाँ उन्हीं दिनों में होती है, इतना जोश होता है उन दिनों में भी, उस वीक में भी जो दिवाली का वीक होता है, चार दिन रह गए, पाँच दिन रह गए, इस तरह से तब भी चलता है। बहुत बड़ा त्यौहार है वो। और फिर जैसे जैसे करीब आता है तो और एक्साइटमेंट बढ़ती है, छोटी दिवाली भी हो जाती है और अगले दिन पूरी दिवाली भी हो जाती है। उस दिन भी सारा दिन बड़े भाग दौड़ में रहते हैं, तैयारियों में ज़्यादातर। पटाखे भी ले आएंगे, सब कुछ करेंगे, और शाम को थोड़ा पूजा करके और उसके बाद पटाखे भी चला लेते हैं। लेकिन इसमें, इस सारे सीन में जिनके नाम की दिवाली है वो बहुत पीछे छूट जाते हैं। भगवान राम, उनका जिक्र बहुत कम होता है, ज़्यादातर जो है इवेंट पे चला जाता है, एंटरटेनमेंट पे चला जाता है, यहाँ वहाँ घूमने फिरने में चला जाता है। तो भगवान राम जो है वो बहुत थोड़े टाइम के लिए हम उनसे कनेक्ट हो पाते हैं।
वो फेस्टिवल बहुत बड़ा है, तैयारी भी बहुत बड़ी होती है, लेकिन हम सबको पता है कितना कोई जुड़ता है भगवान राम से। लक्ष्मी माता से जरूर जुड़ते हैं उस दिन, क्योंकि उनकी बात अलग है, थोड़ी सी लक्ष्मी की बात है। घर में निशान भी बनाया जाता है, सब कुछ किया जाता है, लेकिन भगवान राम बहुत दूर ही रह जाते हैं। कितनी दिवालियाँ बहुत लोग हम मना चुके होंगे, अभी भी और जितनी मनानी होंगी, लेकिन पूरा साल भगवान राम थोड़े याद रहते हैं, या रहते भी होंगे तो वो किस तरह से रहते हैं, उनकी सेइंग्स अपनी लाइफ में कितना उतारते हैं। हाँ, लेकिन जोश उस हफ्ते में पूरा रहता है। और ऐसे ही गुरुजी के बर्थडे का भी जोश पूरा रहता है। वो तो इंडिया का सबसे बड़ा फेस्टिवल है, ये तो धरती का ही सबसे बड़ा फेस्टिवल समझो आप, गुरुजी का बर्थडे। लेकिन अगर इसको फेस्टिवल कहेंगे तो फिर ये उस तरह से ना हो जाए कि बस तैयारियां की, जोश खरोश के साथ पूरा हिसाब तक सेट किया, एक हफ्ता पूरा लगे भी रहे, सजावटें की और बहुत सब कुछ करने के बाद गुरुजी जो हैं वो थोड़ा अपने जहन में भी उतारना है उनको, अपने अंदर उतारना है। और इस दिन कम से कम हमने ये जरूर याद रखना है कि गुरुजी धरती पे इस दिन क्यों आए थे, किस लिए आए थे। वो हमारे लिए आए थे। उन्होंने कष्ट इतने सहे फिजिकल फॉर्म में, आज भी लोगों को नजर आते हैं हॉस्पिटल्स में चक्कर काटते हुए, कभी उनका रंग पीला हुआ पड़ा होता है, कभी किस तरह का चेहरा हुआ पड़ा होता है उनको, और परेशानी से वो हॉस्पिटल्स में घूम रहे होते हैं। तो इस दिन को हमने इसलिए मनाना है कि गुरुजी आपने हमारे ऊपर कृपा किया और ये दिन गुरुजी को कम से कम एक दिन ये जरूर हम समर्पित करें 365 दिन में से, कि एक दिन हम उस तरह से जिएं जिस तरह से गुरुजी चाहते हैं, जिस तरह से गुरुजी अपनी संगत को बनाना चाहते हैं। एक जैसे होते हैं, कोई कोई बहुत पहुंचे हुए भी होते हैं जरूर है, लेकिन ज्यादातर एक जैसे ही होते हैं। तो एक दिन हम वैसे जिए, 7 जुलाई गुरुजी की इच्छा से, गुरुजी की बहुत अच्छी संगत बन के, ये सोचते हुए कि गुरुजी पता नहीं किन हालात में आए हैं नीचे। <clears throat> गुरुजी ने कहा था कोई आने को तैयार नहीं था तो मुझे आना पड़ा, पता नहीं कैसे हालात भी रहे होंगे वो, वो तब आए हैं ब्लेस करने के लिए। संगत जब तैयारी करती है गुरुजी भी बहुत खुश होते हैं और ब्लेस तो करते ही हैं वो, इन एनी केस ब्लेसिंग्स तो सबके ऊपर रहती है, लेकिन गुरुजी को हमने अपनी आत्मा से जोड़ के रखना है और आत्मा से प्यार करना है। शरीर तो ये सेवा करता है जितनी गुरुजी करवाते हैं, जिस जिससे जैसे जैसे, या फिर अटेंडेंस लगवाता है। मुझे तो गुरुजी का पता भी नहीं था, 2005 में मुझे पता चला, और गुरु वर्ड से तो मैं कोसों दूर था, कोई लेना देना भी नहीं था। शायद एज फैक्टर काम करता है उस टाइम इतना कि गुरु की समझ नहीं होती है, जोश ही इतना होता है।
मुझे डॉक्टर पुनीत से पता लगा था कि कोई गुरुजी भी हैं। उस दिन मुझे बड़ा जब उन्होंने सब कुछ बताया मुझे कि मेरे गुरुजी हैं और वो शिव जी हैं, वो इस तरह से हैं, तो मुझे बड़ा अच्छा तो लगा, लेकिन मुझे ये भी लगा कि आपने मुझे पाँच साल बताया क्यों नहीं, आप पाँच साल यहाँ रहे मेरे साथ 2000 से लेके 2005 तक, आप इस बीच गुरुजी के पास भी जाते रहे और मुझे बताया तक नहीं। मुझे लगता है वो पाँच साल जो थे वो ऐसे ही गए, तब लगता था ये, लेकिन अब लगता है कि वो अपने ही कर्मों का हिसाब किताब होता है, क्योंकि गुरुजी की टाइमिंग तो परफेक्ट है, वो भगवान है। हम समझते हैं कि हमारे हिसाब से चीज़ें हों। जब मुझे पता लगा गुरुजी का तो गुरुजी ने ऐसे ही लाया और कोई मन में इस तरह का विचार भी नहीं आया कि ये बाबा होने चाहिए या फिर इस तरह से होना चाहिए। जब गुरुजी आए, सिंगला अंकल भी साथी थे, काफिला आया, गुरुजी ने जैसे ही गुरुजी ने गाड़ी से नीचे कदम रखा और मैंने पहली बार उनको देखा 11 अप्रैल 2005 को, और फिर देखता ही रह गया। मुझे एक दिन पहले डॉक्टर पुनीत ने बताया था कि उनके पास रहना रेज निकलती है, और मैं गुरुजी के साथ साथ ही रहा करीब करीब, अगर किसी ने वीडियो देखी होगी। चार पाँच घंटे शायद गुरुजी यहाँ पे रहे। उनके जाने के बाद ही मैंने लंगर प्रसाद भी किया, और लंगर प्रसाद करते करते भी मेरा मन आ, नहीं था ऐसा, मेरा मन ऐसा था कि जैसे गुरुजी के साथ ही निकल गया हो। और मुझे ये हो गया कि यार मैं आ, मेरी आत्मा तो शायद पीछे पीछे ही निकल गई गुरुजी के साथ ही, वहीं पहुंच गई, मैं शरीर के हिसाब से वहां बैठा था। और ऐसा सिर्फ भगवान कर सकते हैं, भगवान की प्रेजेंस से हो सकता है। मैंने डॉक्टर पुनीत को बोला कि मुझे जाना है उनके पास, मुझे इतनी ललक लग गई कि बेचैनी सी हो गई गुरुजी के पास जाने के लिए। आज भी जो लोग जाते हैं गुरुजी के पास, वो उनके साथ भी ऐसा जरूर होता है। तो उन्होंने कहा मैं तो सात जुलाई को जाऊंगा, फंक्शंस पे जाता हूँ अक्सर मैं। तो मैंने कहा ये तो बहुत दूर है। तो उन्होंने कहा कि नहीं मैं तो तभी जाऊंगा। और तब तो दो तीन लोग जाते थे यहाँ से, कोई जाता भी नहीं था। तो मैंने कहा आपने पाँच साल यार बिल्कुल भी सत्संग नहीं किया, हमें बता ही देते। और वो हंसने लग गए। सात जुलाई को गुरुजी के पास पहुंचे, यही वो दिन था जब पहली बार बड़े मंदिर में, दूसरी बार इनफैक्ट गुरुजी के दर्शन हुए, गुरुजी का आना हुआ। और उसके बाद गुरुजी को देखा, दीदार किया। वहाँ पे जो जो बड़े मंदिर में होता है, जो नई संगत है वो उन्होंने वीडियोस में देख रखा होगा, पुरानी को तो पता ही है। वहाँ पे रात को मुझे लगता है एक दो बजे तक हम रुके, फिर इजाज़त हुई तो हम चल पड़े वापस। <clears throat> और आके गुरुजी का मैंने एक स्केच बनाना शुरू कर दिया।
ना ही उससे पहले कभी इस तरह से मैंने कोई स्केच बना रखा था, ना ही इस तरह की कोई ड्राइंग कर रखी थी, कुछ भी नहीं था। वो पता नहीं गुरुजी ने वो विचार डाला या क्या किया, मैं आके बैठ गया, क्योंकि सबकॉन्शियस माइंड में तो गुरुजी गुरुजी ही चल रहे थे इतने टाइम से। ग्यारह अप्रैल के बाद वो सबकॉन्शियस माइंड में वही चल रहा था, मैं काम करता हुआ नजर आ रहा हूँ या कर रहा हूँ, लेकिन ये था कि मन कहीं और था और वो था गुरुजी के पास। तो मैं बनाता रहता था और गुरुजी से अपनी बातें करता रहता था, बनाता गया बनाता गया, पंद्रह बीस दिन लगे। वहां से जाने के बाद, बड़े मंदिर से आने के बाद मैंने डॉक्टर पुनीत को बोला कि हम गुरुजी के पास चला करेंगे और कम से कम महीने में एक बार, नहीं तो जितना मैक्सिमम हो सके चलेंगे। और हम जाते रहे। पंद्रह बीस दिन के बाद जब स्केच पूरा हुआ, गुरुजी की आईज नहीं बन रही थी, बड़ी मुश्किल से बनी, वो बनाई जैसे तैसे करके, जो भी जैसे बनवाई गुरुजी ने, और पेंसिल के साथ बड़ा जैसे रफ बनाते हैं उस तरह से मैंने बनाया वो, और रोल करके मैं ले गया। एम्पायर स्टेट हम चले गए। पैंट शर्ट पे गुरुजी सेटी पे बैठे हुए थे, माथा टेका और गुरुजी ने कहा बैठो, हम बैठ गए। पांच छह लोग थे सिर्फ एक गाड़ी में <clears throat> गए थे यहाँ से। आ, तो उसके बाद लंगर प्रसाद हुआ और इजाज़त हुई। गुरुजी ने जब इशारा किया चलो, हम पहुंचे और मैंने माथा टेका गुरुजी को जाके। तो सबसे पहला वर्ड जो गुरुजी को निकला, मैंने सर कहा। तो मैंने मैंने माथा टेका और मैंने कहा सर थोड़ी एक फोटो बनाई है। तो गुरुजी आगे को हुए, टांग पे टांग ऐसे रखी हुई थी, कहते हैं। मैं क्या सर, सर थोड़ी एक फोटो बनाई है। और फिर मेरे को ये दिमाग में तो आ गया था कि मैंने कुछ गलत बोल दिया, गुरुजी बोलना चाहिए था, क्योंकि मेरी पहली बात थी वो गुरुजी के साथ, इससे पहले मुझे पता भी नहीं था। और गुरुजी कहते दिखा फिर, और मैंने दिखाया खोल के, और वो गुरुजी ने देखा और राइट साइड देखा, इन्हें मेरी फोटो बनाती, डेंटल कॉलेज के डॉक्टर है, मैं गया थी इनॉग्रेशन लिए, दिखाई नो, और मैं दिखाने लग गया, नाउन लेडी पॉलिटिशियन, उनको दिखाने लग गया। और लेकिन गुरुजी पीछे पीछे बोल रहे थे सबको, ये डेंटल कॉलेज के डॉक्टर है, गया थी मैं उत्थे इनॉग्रेशन ली, बत्ती दंदा दा सर्वनाश, ऐसे ऐसे गुरुजी हंसते भी रहे और बोलते भी रहे, और हम आ गए। ये मैंने स्केच को फिर फोटो स्टेट भी करवाया ताकि मैं ये गुरुजी ने देखा हुआ है और उसको उसकी कॉपी एक जरूर होनी चाहिए, मैंने वो भी करवा के रख लिया कि कई सालों के बाद पता नहीं लगता है किस तरह से हो, तो वो भी मैंने करवाया। तो ये स्टार्टिंग की चीज़ें हैं जो गुरुजी के साथ हुई। इससे पहले गुरुजी ने मुझे जोड़ा बाबा के साथ, साईं बाबा के साथ। मुझे उनका भी पता नहीं था। बहुत सी संगत अभी भी हैं ऐसे जो बाबा के पास भी जाते रहे हैं, अब गुरुजी के पास हैं।
मुझे एक डेढ़ साल पहले उन्होंने जोड़ा और बाबा के पास भी ऐसे ही जाना हुआ, किसी थर्सडे को कोई मुझे ले गया और ले जाके बाबा के मंदिर में खड़ा कर दिया और उनके सत्संग किए। मुझे पूरा दिन उन्होंने उसमें बिजी रखा, जबकि मेरा वर्किंग डे था वो तो। मैं घर से तो निकला था वर्किंग के लिए, लेकिन मुझे, मैं तो मंदिर में खड़ा था उस दिन। और सत्संग किए, साइंस चरित्र पढ़ा, फिर मैंने उसके बाद फिर मैंने अकेले जाना शुरू कर दिया। तो उन्होंने जो भी बाबा के साथ उनके एक्सपीरियंसेस थे वो उन्होंने मेरे साथ शेयर किए और उन्होंने कहा कि ये लिविंग गॉड है और ऐसे वो अपीयर हो जाते हैं और इस तरह से वो सारा कुछ कर देते हैं। तो मैंने सोचा ये कौन सी बातें हैं, ये ऐसे भी होता है क्या? और बाबा का तो मुझे कोई पता भी नहीं था कि बाबा हिंदू से रिलेटेड है या कहाँ से है क्या है ये, लेकिन वो खींच पड़ी रही। अब ये पता नहीं है कि ये पिछले जन्मों का हिसाब किताब होता है कि आ, वो उधर को खींच लेते हैं भगवान, क्योंकि इस जन्म को जब पीछे मुड़ के देखते हैं तो पता चलता है कि हम तो कभी, हम तो शक्ल भी ना दिखा पाए शायद भगवान को, लेकिन उन्होंने तो वो चीज़ें वो जगाई खुद ही। और बाबा के पास जाना मेरा लगा रहा एक डेढ़ साल। तो मुझे ये लगा कि बाबा को तो शरीर छोड़े अभी बहुत कम टाइम हुआ होगा, सत्तर अस्सी साल हुए हैं, तो कोई ना कोई एक ऐसा होगा जो बाबा को जिसने बहुत बचपन में देख रखा हो, बहुत छोटा होगा, भले ही उसके मम्मी पापा उनको उठा के लेके गए होंगे और उन्होंने ऐसे ही देखा होगा, आज बुजुर्ग होंगे तो हम उनको ही टच कर लेंगे क्योंकि उन्होंने भगवान को देख रखा है। ये मन में बहुत विचार आ रहा था। मैंने पूछा भी कुछ लोगों से और एक ने कहा कि हाँ महाराष्ट्र में एक है अंकल, वो भी हैं, उन्होंने बचपन में गुरुजी को देख रखा है। तो मैं बड़ा खुश हुआ, मैंने कहा भाई हम चलेंगे और प्रोग्राम बनाते हैं कि वहां जाके हम उनको टच करेंगे क्योंकि उन्होंने भगवान को देख रखा है। ऐसा था। लेकिन जब गुरुजी की एंट्री हुई, गुरुजी आए और वो सारा कुछ शुरू हो गया, कहाँ तो मैं किसी एक बंदे को ढूंढ रहा था और कहाँ महाशय मेरे सामने बैठे हैं और उन्होंने बातें भी की हैं मुझसे। उनको तो, अंकल को तो मैं सिर्फ टच ही करता, यहाँ महाशय बातें भी कर रहे हैं। तो आप सोच सकते हैं कि मेरी सिचुएशन उस टाइम कैसी रही होगी और कौन से आसमान पे होऊंगा मैं। अब देखिए जो पुरानी संगत है ये कड़वी सच्चाई है, ये जो पुरानी संगत है ये हम सब भी तो एक दिन चले ही जाएंगे, यहीं तो रहेंगे नहीं बैठे, कभी ना कभी तो जाएंगे ही, चालीस पचास साल में चले जाएंगे, धीरे धीरे करके जा ही रहे हैं, सुनने को मिलता ही है। जैसे जैसे गुरुजी का आदेश होता है वो शरीर छोड़ना पड़ रहा है और जाना पड़ता है। तो फिर लास्ट में जाके एक आधा कोई और बच जाएगा, फिर जो नई संगत उस टाइम की होगी वो फिर उनको ढूंढेंगे, वो उनके पीछे पड़ेंगे कि इन्होंने गुरुजी को देख रखा है, वो जो एक रह जाएंगे।
तो आज लेकिन कितनी ओल्ड संगत है जो गुरुजी के साथ रहे हैं, बहुत
जय गुरु जी अंकल आप म्यूट हो गए हैं।
मैं बहुत अच्छे से महसूस कर सकता हूँ जो उस वक्त उनकी होगी। और हो सकता है अगर गुरुजी ने हमें वापस भेजा यहाँ से जाने के बाद, तो मैं ही उनको फिर से टच कर रहा हूँ, फिर मैं ये पूछ रहा हूँ कि भाई इन्होंने गुरुजी को देख रखा है, क्योंकि ये पर्दा जो है भगवान डाल के ही रखते हैं, पिछले जन्मों का याद नहीं होता है, तो फिर शायद मैं वैसे ही ढूंढ रहा हूँ। लेकिन आज की मोमेंट जो, जो है वो तो मुबारक है और एक त्योहार की तरह है कि आज हम उस दौर में हैं जब महाशिव महाशिव पूरे ब्रह्मांड की जो एक शक्ति है वो वो हमारे साथ हैं, हमारे, हमें सुनते हैं, हमें देखते हैं, हमें गाइड करते हैं, न सिर्फ हमें बल्कि हमारे परिवार को भी। अगर हमारे नियर एंड डियर्स हैं, हमारे सुख दुख जो है उन लोगों के सबके साथ जुड़े होते हैं, उनको भी गुरुजी ब्लेस करते हैं। गुरुजी के पास हम फिर जाते रहे, हमने जाना शुरू कर दिया, फिर तो रहा ना जाए, पंद्रह बीस दिन काटे और फिर गुरुजी के पास पहुंच जाते थे हम। शाम यहाँ से चलना और शाम को सात बजे एम्पायर स्टेट, और कोशिश रहती थी कि सबसे पहले हम वहाँ पहुंचे, दरवाजा खुले तो सामने गुरुजी के दीदार हमें हो और उस टाइम बात करने का मौका भी मिल जाता है। गुरुजी के पास हमने जाना ही शुरू कर दिया, कभी एक दो और लोगों को ऐड करना शुरू कर दिया, फिर एक गाड़ी दो गाड़ी ऐसे जाने लगे। फिर गुरुजी पूछते थे, जैसे हम जाके खड़े होते थे ऐसे ऐसे देखते थे सबको, जैसे टेढ़ी नजर से गुरुजी देखते थे, कितने डॉक्टर आए हैं, ऐसे ऐसे पूछते थे गुरुजी। तो हम हम बताते थे कि इतने आए हैं, और तो वो पूछते भी थे कि कितनी फिगर है, जैसे हमने बता दिया बारह, तो गुरुजी पूछते थे बारह, हाँ तेरह, ऐसे ऐसे गुरुजी पूरा भी पूछते थे, ऐसे नहीं है कि आगे बस इतने आगे आगे, और सबको देख के फिर कहते थे बैठो। ऐसे उनके पास हम जाते रहे। 2006 में ऐसे विचार आया, बैठे बैठे कैंटीन में मैं और डॉक्टर इशपाल बैठे थे, और उनने उन्होंने कहा कि छोड़ पड़े यहाँ वहाँ की बातें, एक रूम ऐसा बना लेते हैं जहाँ बैठ के भगवान की बातें किया करेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, एक छोटा सा स्वरूप, मैंने अंगूठे और उंगली से ऐसे इशारा किया, एक छोटा सा स्वरूप भी रख लेंगे। तो उन्होंने कहा कि हाँ ठीक है। तो एक रूम सेलेक्ट हो गया, उन्होंने अपना ही कैबिन दे दिया, एचओडी थे वो, उन्होंने कैबिन दे दिया। हमने फटाफट उसमें कारपेट, कर्टन ये सारा कुछ डाला। हमने चार पांच लोग थे, मैं, डॉक्टर पुनीत, डॉक्टर बलजीत और चार पांच लोगों ने डिस्कस किया। कारपेट, कर्टन, गुरुजी का स्वरूप सेलेक्ट कर लिया, सीडी प्लेयर, सीडीज, ये सारा कुछ हमने सेलेक्ट कर लिया और फ्रेम करने के लिए दे दिया वो। और लेकिन उससे एक दो दिन पहले हमें ख्याल आया, ख्याल तो गुरुजी ही डालते हैं खैर, तो जनरल दीपेंद्र अंकल को हमने चंडीगढ़ फ़ोन किया कि हम ऐसे मंदिर बना रहे हैं गुरुजी का। तो उन्होंने, देखिए ये सारा कुछ भी गुरुजी करवा रहे थे, सारा कुछ पहले तैयार करवा दिया, वो थॉट डाल दिया, और उसके बाद ये भी कि उनको फ़ोन करो। हो सकता है हम ऐसे ही बना के बैठ जाते अपने हिसाब से, लेकिन उन्होंने थॉट डाला कि नहीं दिस इज़ रॉन्ग, आप गुरु जी से पूछो पहले जाके, आपने पूछा नहीं है। तो हमने, हम तो चले गए, गुरु जी का स्वरूप लिया, वो रोल करके ले गए, भाई फ्रेम नहीं किया था उन्होंने, थैंक गॉड। गुरु जी के पास पहुंचे, फिर गुरु जी ने पूछा कितने डॉक्टर आए हैं, हम फिर बैठे और रोल करके हमने ऐसे गोद में रखा हुआ था गुरु जी के, और गुरु जी देखते रहते थे। गुरु जी के बिल्कुल पास हम बैठते थे, सिंगला अंकल की चाय प्रसाद की सेवा लगी होती थी, वहीं हम पास ही बैठ जाते थे, दीदार करते रहते थे। और गुरु जी देख रहे थे कि क्या उठा रखा है इन्होंने, पता तो था ही खैर। लंगर प्रसाद के बाद जब गुरु जी ने इजाज़त दी, आ, हम गए और पूछा मैंने, मैंने कहा गुरु जी थोड़ा एक मंदिर बना रहे हैं कॉलेज। गुरु जी कहते हैं, तो मैंने कहा गुरु जी थोड़ा एक मंदिर बना रहे हैं कॉलेज। गुरु जी कहते अच्छा ये तो अच्छा हो गया। <laughs> तो मैंने कहा, फिर थोड़ा जोश भी आ गया क्योंकि ये डर बैठा हुआ था कि जनरल दीपिंदर ने बोल रखा है भाई दिस इज रॉन्ग, तो वो तो पहले पुराने जुड़े हुए हैं तो रॉन्ग ही होगा ये। लेकिन चलो गुरुजी ने जब ये कह दिया अच्छा हो गया, तो फिर तो हम थोड़े से हवा में आ गए और एक तरफ फिर फटाफट डॉक्टर पुनीत भी बैठ गए, पहले पीछे खड़े थे वो भी साथ में आ गए, डॉक्टर बलजीत, डॉक्टर इशपाल, हम चारों बैठे गुरुजी के चरणों में और स्वरूप को खोला। तो हमने कहा गुरुजी ब्लेस कर दो, तो गुरुजी कहते ले आओ। फिर गुरुजी ने फिर बोला संगत को, इन्होंने मेरा मंदिर बनाता उत्थे डेंटल कॉलेज गया थी मैं इनॉग्रेशन ली, बीडीएस बत्ती दंदा सर्वनाश, ये डॉक्टर है सारे बद्दी दे, और ये बताना शुरू कर दिया गुरुजी ने। और राइट साइड को ऐसे किया और उसमें उनके हाथ में एक पेन आ गया, पता नहीं किसी ने पकड़ाया या कहाँ से आया वो हमें पता नहीं। और हम चारों बैठ के गुरुजी को कह रहे हैं यहाँ लिख दो वहाँ लिख दो, और फिर गुरुजी ने ऐसे नीचे लेफ्ट साइड में लिख दिया blessings always Baddi college happy life Guruji. और फिर गुरुजी सबको बताते रहे, मैं बद्दी गया थी इनॉग्रेशन ली, इन्होंने मेरा मंदिर बनाता उत्थे, ये सारा कुछ तो हो गया और मंदिर बन गया। हम तो सातवें आसमान पे पहुंच गए कि गुरुजी की स्टैंप लग गई और गुरुजी खुश हो गए, बता भी रहे हैं सबको। लेकिन 2009 में या 8 में शायद हमने सत्संग बुलाया, वो आए, उन्होंने माइक पकड़ के सबसे पहले यही कहा, पंजाब से है, कि जब गुरुजी बद्दी आए थे तो मैंने शाम को मेरी बात हुई है गुरुजी से, लेकिन सारा दिन मैं ये सोच रहा था गुरुजी इतनी संगत को लेके वहां गए और ये ज़्यादा दूर नहीं है यहाँ से, दिल्ली से आए थे, मुझे भी बता देते, मैं भी आ जाता हूँ, मुझे क्यों नहीं बुलाया गुरुजी ने। और शाम को जब कह रहे गुरुजी एक का फ़ोन आया, उनसे बात हुई, तो मैंने कहा गुरुजी मुझे भी बुला लेते वहाँ।
के आया, उत्थे एक बूटा लगा के आया, एक दिन बहुत बड़ा पेड़ बनूंगा तो लोग उत्थों मेरी कृपा लेके जाया करूँगा। तो ये तो उन्होंने उसी दिन तय कर दिया था 11 अप्रैल 2005 को। ये थॉट बाद में डाला 2006 में कि ऐसा रूम बना लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं, वैसा कर लेते हैं, और ये सारे थॉट डालने वाले गुरुजी थे। हम तो बस बीच में आ, ऐसे नजर आए हैं, अदरवाइज गुरुजी ने वो पहले ही दिन कर दिया था काम। हम भी आज ये सोचते हैं कि कहाँ से गुरुजी ने ये जगह चुनी होगी, कैसे उनका आना हुआ, वो आज तक भी हमें <laughs> समझ नहीं आता, लेकिन वो भगवान है, पता नहीं इस मिट्टी की कोई ऐसी आ, कोई खासियत रही होगी, कोई तपस्या किसी ने की रखी की होगी या जो भी होगा। तो ऐसे ये मंदिर बना और मंदिर के बाद फिर काफिले जाने लगे गुरुजी के पास, बहुत भर भर के गाड़ियां जाने लगी। मंदिर में हम बैठना शुरू कर दिया हमने, सुबह शाम का रूटीन बन गया। जो स्वरूप गुरुजी का है, जो नई संगत है, जिन्होंने सुन रखा है पहले वो तो एक बार और सुन लें, लेकिन जो नया कोई जुड़ा होगा, जब स्वरूप हमने फ्रेम करने के लिए दिया फोटोग्राफर को, तो थोड़े से अंकल वो खड़ूस से थे, मैं और डॉक्टर पुनीत बार्गेन भी कर रहे थे उनके साथ। उन्होंने कहा जाओ फिर कहीं और से करा लो। तो लेकिन जब हम गुरुजी से ब्लेस करवा के लेके आए और फ्रेम करने के लिए दिया, और बाद में दो एक दिन के बाद डॉक्टर पुनीत वहाँ थे उनकी शॉप पे, और मुझे फ़ोन किया शाम को कि बताओ गौतम, मैं उनके शॉप पे खड़ा हूँ, इन्होंने कितने पैसे मुझसे लिए होंगे। तो मुझे लगा यार थोड़े से कम कर दिए होंगे, मैंने अपने हिसाब से बता दिया कि इतने ही कम क्यों, इससे ज़्यादा नहीं कर सकते हो। तो वो कहते हैं इन्होंने एक रुपया भी नहीं मुझसे लिया, और कह रहे हैं कि ये स्वरूप मेरे पास पड़ा रहा इतने दिन और मेरे साथ क्या क्या हुआ मैं बता भी नहीं सकता, और इसका मैं एक रुपया भी नहीं लूंगा, आगे को जो भी सेवा होगी आप मुझे बताना गुरु जी की। तो ये स्वरूप की गुरु जी के महिमा है कि जहाँ जिस घर में भी चला जाता है, जिसके पास चला जाता है, उसका भी कल्याण हो जाता है। और एक बार गुरु जी सोही रिजॉर्ट में आए थे जीरकपुर में, पवार अंकल के बेटे की शादी में। तो वहाँ का जो पंडाल था उसकी सेवा जो है उन्होंने हमें बद्दी वालों को दे रखी थी, जो जिसमें गुरुजी ने साइड पे बैठना था। तो हमें ज़्यादा डेकोरेशन का तो इतना पता नहीं था <laughs> कि किस तरह से करते हैं, सिंपल सी हमने की, वो जैसे जैसे हमें ठीक लगा गुरुजी ने करवाई वो कर दी। गुरुजी आके वहाँ पे बैठे भी, कुर्ता और पैजामा डाल रखा था और शॉल ले रखी है ग्रे सी कलर की। हम काफ़ी देर गुरुजी के साथ बैठे रहे वहीं पे, और फिर हमने गुरुजी को रिक्वेस्ट किया कि गुरुजी अब आप इधर आए हो तो चलो बद्दी भी चलते हैं। तो गुरुजी ने कहा नहीं डॉक्टर दे मुंडे दी बर्थडे पार्टी चावांगे। तो हमने कहा गुरुजी फिर जोड़े रख दो, जोड़े दे दो हमें मंदिर में रखने के लिए अपने। तो गुरुजी ने कहा कमले तुहानू फोटो दे दा दी, उधर जी सारा कुछ है, जाओ ऐश करो ऐश। तो ये यहाँ जो गुरुजी ने फोटो दे रखी है, उन दिनों फोटो ही बोलते थे, मुझे स्वरूप का याद नहीं है कि बोलते होंगे, फोटो ही बोलते थे शायद।
तो ये वो फोटो है जो यहाँ पे गुरुजी की लगी है स्वरूप, और नीचे गद्दी भी वही है जिस पे गुरुजी आके बैठे थे। स्टार्टिंग पे जब गुरुजी के पास आते हैं तो बहुत सी चीज़ों की इच्छा भी रहती है, हर किसी को रहती होगी, लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स भी रहती हैं, मेरी लाइफ में भी थी, बहुत सी ऐसी थी जो गुरुजी ने ठीक की। हमारे प्लॉट की रजिस्ट्री नहीं हो रही थी, वो गुरुजी ने करवाई है। वो बंदा भाग गया था जिसने हमें वो बेचा था, हम पैसा भी सारा लगा चुके थे, कंस्ट्रक्शन भी कर चुके थे, वो लारा दिया जा रहा था हमें कि नहीं भाई कर देंगे कर देंगे कर देंगे, लेकिन भाग ही गया, फ़ोन बंद, ये वो सारा कुछ हो गया था उसका। तो हम परेशान हो गए थे आठ दस साल से कि अब करें भी क्या, पैसा भी लगा दिया सारा। तो ये गुरुजी के पास जब सबसे पहले मैं सात जुलाई को गया था, उसके तीन दिन के बाद ही ये रजिस्ट्री हो गई थी। वो बंदा आया था पंजाब से और उसने आके वो रजिस्ट्री कर दी। ये तो पहला काम गुरुजी ने किया उस हिसाब से, दुनिया के हिसाब से। एक बार मेरी तबीयत खराब हुई और डॉक्टर्स ने मना कर दिया। देखिए ये सब चीज़ें मैं इसलिए बता रहा हूँ कि लाइफ में जो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, गुरुजी किस तरह से उनको संभालते हैं, हैंडल करते हैं। अगर वो ना होता उस टाइम काम तो आज तक भी पता नहीं किस तरह की पोजीशन होती, क्या होता। लेकिन गुरुजी ने उसी टाइम उसको सॉल्व किया और लाइफ को आगे बढ़ाया जो रुके हुए काम थे। और फिर जब मेरी तबीयत खराब हुई, मैंने कोई ऐसी दवाई खा ली, उसका रिएक्शन हो गया। कोई ऐसी प्रॉब्लम भी नहीं थी, हॉस्पिटल है, यहाँ बैठे बैठे डॉक्टर के साथ वैसी कुछ बात कर रहे थे, उन्होंने कहा ये दवाई खा ले, खा ली और उसका रिएक्शन हो गया। रिएक्शन इतना ज़्यादा हो गया कि मैंने वॉमिट किया तो पूरा उसमें से एक तरह से जहर ही निकल रहा था, इतना कड़वा था मुंह हो गया और मैं बेहोश हो गया। बहुत कोशिश यहाँ के डॉक्टर्स ने की, लेकिन उन्होंने बाद में कहा कि रेफ़र करना पड़ेगा, थोड़ा सा सीरियस है मामला। और मेरे घर फ़ोन कर दिया, घर वालों को बता दिया कि आ जाइए, वो भी अपने भाग के आगे। लेकिन डॉक्टर यशपाल थे, उनकी आवाज़ मुझे सुनाई दे रही थी और मुझे वो मोमेंट याद है आज तक भी कि बहुत हल्का हल्का सा मुझे याद है कि सॉरी ध्यान है कि वो डॉक्टर यशपाल मुझे ऐसे बोल रहे थे, गौतम देख इधर, गौतम देख इधर। मेरी हालत ऐसी थी कि मैं आंख भी नहीं खोल पा रहा था, आंख खोलना भी मेरे लिए मुश्किल था, ठंडा पड़ा हुआ था शरीर मेरा पूरा, और बहुत दूर से मुझे आवाज़ आ रही थी। तो मैंने आधी आंख खोली और उन्हें हथेली पे गुरुजी का स्वरूप रखा, मेरी तरफ किया, कहते देख मैं तेरे लिए क्या, क्या लेके आया हूँ। और मैंने वो देखा और माथा टेका वहीं से, और मन में ही कहा, मैंने कहा गुरुजी, और इतना खुश हुआ मेरा मन, रोम रोम जैसे खिल गया हो। पाँच मिनट में मैं उठ के बैठा था और मैंने इधर उधर देखा, रूम में सत्रह अठारह लोग खड़े हैं और बड़े परेशान खड़े हैं। जो डॉक्टर्स मुझे देख रहे हैं उन्होंने ऐसे अपनी बाजू चढ़ा रखी है इस तरह से, और वो पसीने पसीने हो रखे हैं। तो मैंने कहा क्या हुआ? कह रहे तूने तो हमारी जान ही निकाल दी थी, हम तो तुझे रेफर करने वाले थे और घर वालों को बुला लिया, ये तो मैं तो खुश था। मैंने कहा नहीं मुझे तो कुछ नहीं हुआ, मैं ठीक हूँ।
और उसके बाद भर पेट खाना खाया, मैं उठ के बाहर निकल गया तो देखा घर वाले भी आ रहे हैं सारे हैं, वो कहते क्या हुआ क्या हुआ, मैंने कहा ठीक हूँ। तो कह रहे नहीं <laughs> हमें तो बताया कि रेफर करना पड़ेगा। तो ये इतने इंस्टेंट हुआ कि गुरुजी ने उस टाइम मुझे बचाया। अब मैं पीछे मुड़ के देखता हूँ, एक बार मैं जो बावड़ी होती है उसमें हम बच्चे थे, नहा रहे थे, सात आठ साल का हूँ मैं भी चला गया बड़े बच्चों के साथ, और मैं मेरा पाँव फिसला, पता नहीं क्या कि मैं नीचे उसमें चला गया। और मुझे वो मोमेंट भी याद है, मैं मैं पूरा ऐसे स्ट्रेट नीचे को जा रहा हूँ, वो कुंड की तरफ जाता है नीचे, उसमें फंस जाते हैं और बहुत डेथ भी हुई है वहाँ पे। तो मैं नीचे को जा रहा था और सांस लेना भी मुश्किल हो रहा था। पता नहीं किसी ने देखा होगा, किसी लड़के ने देखा, ऊपर से उसने छलांग लगाई और मेरे बालों को ही, बाल मेरे बड़े थे और बालों को ही उसने ऐसे पकड़ा टांगों से और मुझे ऊपर खींच लिया और अब बाहर आके मेरा पानी निकाला ऐसे करके और मैं बचा। तो उस वक्त भी गुरुजी ही देख रहे थे। ये तो पर्दा 2005 में उठा और वो हम आमने सामने हुए। गुरुजी मुझे जानते थे, मैं गुरुजी को नहीं जानता था, शरीर के हिसाब से रूह शायद जानती होगी, लेकिन वो पर्दा पड़ा हुआ था, तब भी गुरुजी ने बचाया। और हम सबके साथ भी ऐसे ही है, गुरुजी के साथ जुड़ना तो वो एक आ, वो मोमेंट होती है जब हम आमने सामने होते हैं। अदरवाइज तो गुरुजी बचपन से ही सबको देख रहे होते हैं, कहीं ना कहीं आ, हर किसी के साथ इस तरह से कुछ हुआ होगा कि वो बचा होगा, या घर परिवार में कुछ इस तरह की प्रॉब्लम है कि कुछ भी हो सकता था और एकदम से वो चेंज होके ट्रैक पे आए हैं, तब भी गुरुजी देख रहे होते हैं। क्योंकि गुरुजी को वो मोमेंट तो पता ही होती है कि जब हमारा आमना सामना होगा, और वो भी देखते हैं कि अब बता, जैसे वो पर्दा हटाते हैं और बहुत खुशी होती है संगत को। यहाँ मुझे बचाया। इसके बाद आ, मेरे फादर का 2009 में अल्सर रप्चर हुआ, वो डॉक्टर्स ने मना कर दिया कि एक घंटे में ऑपरेट होगी तो ये बचेंगे, अदरवाइज नहीं बच सकते हैं क्योंकि अल्सर पूरी बॉडी में फैल चुका है, जहर बन चुका है। मुझे डॉक्टर देख के ये कह रहा था कि आप ये क्या कर रहे हो, कहाँ खड़े हो, चलो फटाफट लेके जाओ पीजीआई चंडीगढ़, ये नहीं बचेंगे, एक घंटे के अंदर अंदर करवा दो जो करवाना है। एक घंटे का तो मैं भागा वहाँ पे और दिखाया जाके हॉस्पिटल में, गुरु जी कृपा से सारा कुछ हो गया। आईसीयू में रहे, वहाँ उल्टी सीधी बातें शुरू उन्होंने की कि भाई ये चार बंदे काले कपड़े डाल के खड़े हैं, ये बुला रहे हैं, तुझे नहीं दिख रहे हैं, ये बीच बीच में बोलते थे वो, लेकिन उनके वो सारी पाइप्स वगैरह लगी हुई थी। बारह दिन वो वहाँ रहे, उसके बाद डिस्चार्ज हुए। सेवेंटी टू के आसपास उनकी एज थी तब, और मुझे लगता था कि अब ये, मुझे लगता नहीं है कि बचेंगे, हालात कुछ ऐसे लग रहे हैं। जब वो ऐसे बोल भी रहे थे तब भी लग रहा था कि भाई ऐसे बोलना ही शुरू कर दिया तो आ, मुश्किल है शायद, लेकिन गुरुजी ने बचाया। और जब डिस्चार्ज होके आए तो चार पाँच दिन के बाद ही गुरुजी ड्रीम में आए और आके मुझे कहते चल संगत ते चल रहे हैं। तो गुरुजी मुझे ले गए।
एक डबल सोफा था, डबल सिटिंग का, गुरुजी उस पर बैठ गए, मैं नीचे बैठा, बहुत संगत थी, मैं गुरुजी के चरणों में बैठ गया। गुरुजी ने मुझे उठाया और बैठा के साइड पे अपने कहते आ जाओ ऊपर। मैंने कहा नहीं गुरुजी नीचे ठीक है, अरे आ जा आ जा। और गुरुजी कहते हैं कोई एवें ठीक नहीं हो जाता, ये सारे कस्टमर अपने ऊपर लेने पैंदे हैं, देखेगा? मैंने कहा हाँ जी गुरुजी। और गुरुजी ने ऐसे चोला उठाया अपना और सारी पाइप जो मेरे पापा की लगी हुई थी वो गुरुजी की लगी हुई थी। और गुरुजी इमोशनल हुए और मुझे कहते कि दस मैं कब तक इतना करता रहूँगा। और मैं भी इमोशनल हुआ, मेरी भी आंखों में पानी आया और मैंने गुरुजी को जफ्फी डाली, बहुत जोर से हग किया। गुरुजी क्यों चिंता करते हो, आपा है ना। तो वो गुरुजी ने सारे कष्ट अपने ऊपर लिए। उसके बाद वो करीब नौ साल रहे और अच्छे से मस्त रहे, कोई दवाई नहीं खाई, कुछ नहीं किया, बिल्कुल परफेक्ट रहे। अब ये एग्जाम्पल वो है जो गुरुजी कहते हैं कि एक अगर कोई मेरे पास आ गया तो पूरी फैमिली ब्लेस होती है। वो फैमिली का मेंबर आए चाहे ना आए वो अलग बात है। हालांकि हमारी इच्छा रहती है कि हम खींच खींच के सबको वहां पहुंचा ही दें, और अगर कोई नहीं जा पा रहा है तो किसी किसी घर में ये परेशानी भी रहती है कि भाई जा नहीं रहा है, या गुरुजी से कई बार लोगों ने शिकायत भी लगाई होगी कि गुरुजी वो नहीं आता या वो नहीं आती हमारे फैमिली में। लेकिन ये कभी गुरुजी के पास गए नहीं, किसी भी सत्संग में नहीं गए, गुरुजी से तो बहुत दूर दूर इनका कोई लेना देना भी नहीं था। बस वो भगवान को जैसे पहले से मानते हैं उस तरह से मानना था, मंदिर में जाना, धूप धूप अगरबत्ती जो करना है वही था। कभी गुरुजी के पास नहीं, कभी कोई सत्संग नहीं सुना होगा, लेकिन गुरुजी ने बचाया। तो ये उन नई संगत के लिए है जिनके मन में ये आता है कि भाई हम आ गए हैं तो बाकी क्यों नहीं आ रहे हैं घर के मेंबर्स, कोई चिंता की जरूरत नहीं है, वो सब ब्लेस हो जाएंगे। मैं तो आपको ये साफ साफ सीधा सीधा बता ही रहा हूँ, नौ साल करीब गुरुजी ने दिए हैं उनको, अस्सी के आसपास वो गए हैं। कई बार हम बच्चों को भी खींच के ले रहे हैं, बुजुर्गों को भी खींच के लेके आ रहे हैं, हालत चाहे उनकी किस तरह से भी हो, लेकिन अगर कोई एक पूरे सच्चे मन से गुरुजी के पास जुड़ा हुआ है, आ रहा है, गुरुजी बुला रहे हैं उसको बार बार अपने पास, तो वो सारी फैमिली ब्लेस्ड है, हो ही जाएगी। मेरा ब्रदर है, बड़े ब्रदर जो थे वो उनके अपने गुरु थे खैर, तो उनके भी ऐसे ही हुआ, उनका लीवर जो है लीवर सिरोसिस हो गया था, उनको 2012 में डॉक्टर्स ने मना कर दिया ये आज ही के लिए शाम तक ये नहीं बचेंगे, पीजीआई चंडीगढ़ में। और मैंने वहाँ से घर फ़ोन कर दिया कि इन्होंने बोला है इस इस तरह से शाम तक ही है ये, दो तीन ग्राम शायद खून रह गया था उनका, ब्लड बहुत नीचे आ गया था। और ये उन्होंने उनके मुंह पे ही कह दिया था, स्ट्रेचर पे थे ये वो इमरजेंसी में, और उनके मुंह पे ही बोल दिया और वो मेरी तरफ देखने लग गए मेरे भाई।
कि ये शाम तक ही रहेंगे। बताओ, पेशेंट तो उसी टाइम ख़त्म हो जाए अगर उनके मुंह पे ही बोल दें, <clears throat> जिसको ये पता लग जाएगा भाई तू शाम तक है, और बड़े सही तरीके से वो आंख खोल के मेरी तरफ देख रहे हैं कि मैं शाम तक ही हूँ, इस तरह से नजरें वो। तो मुझे डॉक्टर पे गुस्सा भी आया कि बड़ा अजीब डॉक्टर है यार, मुंह पे बोल के जा रहा है ये। मैंने घर फ़ोन किया तो उन्होंने सफाइयाँ शुरू कर दी घर में कि शाम को उसको लेके आ जाएंगे। लेकिन वहीं खड़े खड़े मैंने इमरजेंसी में गुरुजी को प्रे किया कि गुरुजी बचा लो, क्योंकि उम्र अभी बहुत छोटी है, परिवार में साथ रहते रहते मोह हो जाता है एक दूसरे के साथ, अदरवाइज तो सबकी अपनी अपनी जर्नी है, कोई कहाँ से चल के आया, कोई कहाँ से चल के आया, लेन देन का हिसाब किताब है। गुरुजी के साथ रहते रहते चलते चलते ही ये सब गुरुजी समझाते हैं अपनी संगत को, उस मोह से भी वो बाहर निकालते हैं, पक्का बनाते हैं, परफेक्ट बनाते हैं। लेकिन गुरुजी ने उनको बचाया। बचाने के बाद हम वहाँ से डिस्चार्ज हुए, दो तीन दिन के बाद डिस्चार्ज होके घर भी आ गए। अल्कोहलिक थे वो, आ, वो लत लगी हुई थी उनको, तो वो लगा लिया करते थे, फिर पाँच छः महीने के बाद लगा लिया, फिर तबीयत उतनी ही खराब हो जानी। मैंने फिर गुरुजी को प्रे करना, उन्होंने फिर बचा लेना। ऐसे दो हज़ार सत्रह तक चलता रहा, पाँच साल। उनसे रहा नहीं जाता था। एडिक्शन है, एडिक्शन तो हम सबको भी है अपनी आदतों की, वो कौन सा छूटती है। तब मुझे बड़ा गुस्सा भी आता था कि यार देखो आपके लाइफ पे बनी हुई चीज़ है ये, और फिर भी आप इसको मुंह लगा रहे। गुरुजी ने कहा था, सॉरी डॉक्टर्स ने कहा था एक ड्रॉप भी इनके लिए जहर है। लेकिन जब वो इस तरह से करते थे तो हमें डर भी लगता था और गुस्सा भी आता था। लेकिन ये समझ मुझे बाद में आया कि ये तो एडिक्शन होती है, हम किसी को ये बोल सकते हैं कि भी तू नशा करता है, लेकिन हमें ऐसे हिडन नशे बहुत हैं, ऐसी आदतों के नशे बहुत हैं जो छूटते भी नहीं छूटते हैं। बहुत कोशिशें करेंगे, जो लेयर्स हमने चढ़ा रखी हैं वो नहीं साफ होती हैं इंसान की, वो सब भी तो नशा ही है। वो नशे से कम थोड़े है कि हर चीज़ का पता है कि इसके क्या साइड इफेक्ट्स हैं, क्या हमारी सोल के साथ आगे जाके होगा, हम गुरुजी की संगत है, हमें कैसे बनना है, कैसे रहना है, कितनी मुश्किल से गुरुजी मिले हुए हैं, पता नहीं अगले किसी जन्म में मिले ना मिले, गुरुजी हमसे खुश रहें, हम गुरुजी को नाराज ना करें। ये सब अगर हम सोचें, लेकिन उसके अगेंस्ट अगर कुछ और कर रहे हैं तो वो सब नशे हैं जो नहीं छूट रहे हैं। लेकिन समाज है जो सामने दिखता नशा है उसको वो खराब कह देता है, और जो हिडन होता है उसकी जिक्र, उसका, उसकी बात भी नहीं होती है कहीं पे। और मोर और लेस सब में वो नशे हैं ही हैं, वो नशों से कम नहीं है, क्योंकि वो नशे जो दिखते हैं वो तो शरीर को खराब करते हैं, ये हमारी रूह को खराब कर देते हैं।
हमारी जर्नी को ख़राब कर देते हैं। जाना किस तरफ होता है, मुड़ किस तरफ जाते हैं, पता भी नहीं होता है कि ये नशा हम हर रोज़ कर रहे हैं, हर रोज़ कर रहे हैं। दूसरे को कहना आसान है, लेकिन खुद के ऊपर जब इम्प्लीमेंट करें तो पता चलता है कि हम कहाँ खड़े हैं। मैं तो कहता हूँ सात जुलाई को कम से कम एक ही दिन हम वैसे बन जाएं जैसे गुरुजी चाहते हैं, शाम तक पता लग जाएगा कि हम कहाँ खड़े हैं। गुरुजी के पास आते हुए में कितने ही साल हो गए हों, कब से हम जुड़े हुए हों, लेकिन एक दिन गुरुजी के हिसाब से जी लें, एग्जैक्टली वैसे ही, एग्जैक्टली हंड्रेड बाई हंड्रेड जैसे गुरुजी चाहते हैं। एक ही दिन, एक ही दिन तो जीना है, दो तीन सौ चौंसठ दिन जैसे मर्जी जिए, और शाम को पता लग जाएगा कि कितनी मेहनत करनी पड़ती है, किन चीज़ों के अगेंस्ट जाना पड़ता है मन से, सामने वाला किस तरह से बिहेव करता है, दिखता है, कौन सी चीज़ बुरी लगती है, क्या होता है, उन सबको पार करना है। तो शाम को पता लग जाएगा, गेज कर लेंगे हम अपने आप को कि कितने परसेंट हम कहाँ खड़े हैं। एक दिन जी के देख लें। तो खैर 2017 में वो चले गए। दिसंबर 2016 में जब उनकी और ज़्यादा तबीयत बिगड़ी, मैंने फिर गुरुजी को बोला तो सही, लेकिन मुझे ये लग रहा था कि बार बार क्या बोलना है, कि गुरुजी भी आ, कहते होंगे कि यार ये फिर वैसे ही करने लग जाता है। उसी दिन रात को गुरुजी ड्रीम में आए और फिर कहा मैंने कि गुरुजी आप देख लेना, डरते डरते ही मैंने बोला कि गुरुजी देख लेना। तो गुरुजी ने मुझे डांट दिया, जैसे गुरुजी फिजिकल फॉर्म में भी किसी किसी को डांट देते थे, बैठ जा चुप करके, दिमाग ना खाई हूँ मेरा। और गुरुजी ने ऐसे हाथ रखा हुआ था अपने माथे पे, बड़े परेशान थे। मैं समझ गया सुबह उठ के कि अब मुश्किल है। और तीन महीने के बाद वो चले गए, बड़े कष्ट में रहे, वो चले गए। पंद्रह सोलह दिन के अंदर अंदर वो दोनों चले गए। फोर्टी एट फोर्टी नाइन के आसपास उनकी एज रही होगी। अब नई संगत अगर ये सोचे कि गुरुजी के पास आते हैं, गुरुजी तो ब्लेस कर दें किसी को सत्तर अस्सी साल के लिए, नब्बे साल के लिए, जो नई नई संगत आती है, ये उनके लिए मैं कह रहा हूँ कि गुरुजी के पास आ गए हैं तो अब सारा कुछ जो है वो उम्र बढ़ेगी, बहुत लंबी रहेगी, कम से कम छोटी उम्र में नहीं जाएंगे अपने हिसाब से। तो जो लड़का, जिस लड़के ने जब गुरुजी बद्दी मंदिर, बद्दी कॉलेज में आए थे, जिसने वो वीडियो बनाया हुआ है, वो करीब इक्कीस बाईस साल की एज में 2009 में चला गया। डेथ हो गई उसकी एक्सीडेंट में इकतीस दिसंबर को। हम लोग बड़े मंदिर जा रहे थे, उसको भी फ़ोन किया कि चलो, उसने मना कर दिया कि मैंने नई गाड़ी ली हुई है और आज मैं अपने दोस्तों के साथ सेलिब्रेट करूंगा। लेकिन हम बड़े मंदिर में एंटर ही हुए और तभी फ़ोन आ गया कि वो तो एक्सपायर हो गया। इक्कीस बाईस साल का लड़का, हमसे भी बहुत पुराना वो जुड़ा हुआ मलेरकोटला से था, वो डुगरी के पास। लेकिन गुरुजी का जैसे हुक्म।
तो ये नई संगत को बहुत परफेक्ट होके चलना है डे वन से ही। गुरुजी को जब लगेगा वो मेरे कल ज़रूर लाइफ में करेंगे, हमारे कहे बिना भी कर देंगे। कितनी बार हमें वो बचाते हैं, हम कहते थोड़े हैं लेकिन बचा लेते हैं गुरुजी, गाइड करते हैं, ड्रीम में आके पहले ही ब्लेस कर देते हैं कि अगले दिन क्या होना है क्या नहीं होना है। उनके आने का मतलब ही ब्लेसिंग्स ही होता है। तो अपने मन के साथ और रूह के साथ गुरुजी से जुड़ें। शरीर तो जब लिया है तो जाएगा भी। गुरुजी ने खुद ये सामने प्रैक्टिकल करके दिखाया है। खुद गुरुजी इतनी यंग एज में उन्होंने शरीर छोड़ा, उनके माताजी, उनके ब्रदर, गुरुजी उनको भी बचा सकते थे। जब इतने लोगों को गुरुजी ने जीवन दान दिया है, ये गुरुजी की, गुरुजी के ऊपर हमें छोड़ देना चाहिए कि उन्होंने किसको जीवन दान देना है, किसको कब लेके जाना है। और जब भी जाएंगे कोई ना कोई वजह तो रहेगी, बनेगी, कोई बीमारी लगेगी, कोई एक्सीडेंट होगा, कुछ होगा, और हम एकदम से कहने लगते हैं ये कैसे हो गया हमारे साथ, गुरुजी हैं तो ये कैसे हो गया, गुरुजी बचा लो बचा लो। लेकिन गुरुजी को पता है कि हमारी सोल की जर्नी के लिए क्या जरूरी है। धीरे धीरे करते करते वहां तक पहुंच ही जाएंगे और जाना भी पड़ेगा। कितने लोग पहले चले गए हैं, हम भी चले ही जाएंगे सारे के सारे। तो जितनी नई संगत जुड़ती है वो मन से जुड़े, गुरु जी से प्यार करे। गुरु जी प्रैक्टिकल गुरु हैं, प्रैक्टिकली लाइफ को समझाते हैं। मेरी फैमिली में नहीं बनती थी गुरु जी के साथ जुड़ने से पहले, सात आठ साल कम से कम मैं अपनी फैमिली में किसी से मैंने बात नहीं की, खुद अपना खाना बनाना अलग से ऐसे रहता था। मुझे लगता था कि यार ये ऐसे हैं, इनको कुछ पता नहीं है या वैसे ऐसे करके हैं ये। तो मुझे लगता था कि मैं ज़्यादा समझदार हूँ या कुछ इस तरह से हूँ, उम्र का तकाजा होगा। लेकिन गुरुजी से मिलने के बाद गुरुजी ने मुझे वो प्रैक्टिकल चीज़ें समझाई, एक एक चीज़ सत्संग के थ्रू, जा जाके गुरुजी के पास, जैसे गुरुजी कहते थे आए हो तो आते रहा करो, उसके मायने हैं। जितनी बार जाएंगे अपने सोल की सफाई करके आएंगे और गुरुजी की ब्लेसिंग्स लेके आएंगे। वो कब गुरुजी ने वो सारी चीज़ें सिखाई कि फैमिली में रहना और फैमिली का आ, किस तरह से उनकी रिस्पेक्ट करनी, ये हमारी जिम्मेदारी होती है। ये सारे लेन देन के संबंध तो है ही है, लेकिन वो पूरे भी तो करने हैं, दूर दूर रह के तो नहीं होंगे। उनको साथ साथ में रहते हुए, फेस करते हुए उन सब चीज़ों से बाहर आना है। गुरुजी की आज्ञा से, गुरुजी के आशीर्वाद लेते हुए हम बाहर आए और उन सारे जितने भी हमें गुरुजी ने वो ड्यूटीज़ वर्ल्डली दे रखी हैं उनको हम निभाएं। मुझे गुरुजी ने तीन काम कहे थे करने को। देखिए, ये मैं अपना फेलियर बता रहा हूँ आपको अब तक का। मुझे एक तो गुरुजी ने फिजिकल फॉर्म में कहा था और दो गुरुजी ने शरीर छोड़ने के बाद कहे थे, वो आज तक पूरे नहीं हो पाए, संयोग नहीं बना इस तरह से। बाकी गुरुजी की मौज है।
दो उसमें दुनियावी थे, लेकिन मैं वो पूरे नहीं हो पाए किसी तरीके से। तो कोई ये कहे कि कि ऐसा है या कैसा है, जैसे भी है, लेकिन मैं तो आपका फेलियर बता रहा हूँ। बहुत कोशिशें की, गुरुजी जिसको जो बोलते थे वो और वो एकदम से वो करता भी था कि गुरुजी का आदेश हो गया, <laughs> लेकिन मुझसे हो नहीं पाए, या ये इस तरह से कह लो, या गुरुजी ने वैसे हालात बनाए। एक बार गुरुजी ड्रीम में भी आए और आके मुझे कहा, नाग देवता के रूप में आए सामने, और मुझे पहले तो डरा रहा था, डरा रहे थे वो, और लोग भाग रहे थे इधर उधर। फिर मैं, मैंने एकदम से सोचा, मैंने कहा मैं क्यों डरूँ, ये तो गुरुजी हैं, क्योंकि गुरुजी ने कहा है वो नाग देवता मेरा ही रूप है। और मैंने कहा गुरुजी यार तुझे डरा था, और गुरुजी फिर उधर से हंसने लग गए। नाग देवता हुड इतना बड़ा और मेरे सामने खड़े हैं, लेकिन आवाज उधर से गुरुजी की आ रही है, हंस रहे हैं और मुझे कहते हैं एक टेस्ट तेनू होर देना पऊगा हले। तो ये पता नहीं कौन सा टेस्ट कब किस तरह से गुरुजी लें। अब तो मैं समझता हूँ जो कुछ भी हो रहा है हर एक दिन गुरुजी की इजाजत से हो रहा है, हर कुछ जो भी हो रहा है सुबह से लेके शाम तक सत्संग में, संगत में, अगर गुरुजी ने रखा हुआ है किसी को गुरुजी के सत्संगों में जाना है, और ये सारा कुछ जितना भी जो अपने काम पे गुरु, तो गुरुजी की इच्छा से ही है, गुरुजी की नजर से ही सारा कुछ तो हो रहा है। कोई अपनी मर्जी से तो नहीं जा सकता गुरुजी के पास जब तक उनका हुक्म ना हो। तो फिर उनको सारा कुछ पता ही है कब क्या किस चीज की जरूरत है, क्या हमारे लिए सही है या नहीं है, कब कौन सा वो टेस्ट लेते हैं और कब उसमें से हम पास हों फेल हो, वो भी गुरुजी के हाथ में ही है। लेकिन मुझे नहीं पता कि वो एक टेस्ट जो गुरुजी ने कहा था उससे पहले कौन सा टेस्ट हो चुका है। 2009 में मुझे आ, आ, किसी ने डिच कर दिया था संगत में ही, बड़ी अफसोस की बात थी वो मेरे लिए। नए नए थे तो मुझे ये भी था कि यार ये ऐसे भी कोई कर सकता है क्या, अपने साथ रहते और वो संगत में गुरुजी का कोई डर नहीं है क्या। मुझे बहुत और नई नई चीजें थी ये कि कोई ऐसे भी कर सकता है। हमें तो जब कोई भी कोई मिलता था गुरुजी बोलते था, हम तो उसके हो जाते थे कि इसने गुरुजी बोल दिया और ऐसे रोम रोम खिल जाता था। लेकिन अगर कोई इस तरह से कर दे तो मेरा बड़ा दिल टूटा और उसकी चोट मेरे काफी लगी जहन पे। दो दिन मैं सोया नहीं, अड़तालीस घंटे मैं जागता रहा लगातार और बड़बड़ाता रहा। घर वाले भी परेशान हो गए। तो गुरुजी ड्रीम में आए और गुरुजी भी परेशान थे। वो वहां से गद्दी से उठे और मेरे पास आके संगत में बैठ गए। मैं चुपचाप सा बैठा हुआ था और गुरुजी ने मेरी तरफ देखा तो मैंने ज़्यादा वो नहीं देखा नहीं उस हिसाब से। तो फिर गुरुजी ने कहा देख ली दुनिया, इत्थे कोई किसी का नहीं है, सब ऐदा ही हुंदे हैं। तो मैंने कहा गुरुजी फिर कैसे चलेगा। तो गुरुजी ने उंगली राइट हैंड के ऊपर को की, ऊपर को देखा, कहते वो बहुत बड़ा मास्टर है, ਉਹਦੇ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਤਰੀਕੇ ਆਪਣੇ ਹੈ, ਦੇਖੀ ਚੱਲ ਟਾਈਮ ਆਉਣ ਤੇ ਸਭ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਊਗਾ।
और ये सही भी बात है। सुबह तो उठा मैं कुछ और ही था, चेंज होते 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 आज तक करने वाले ने तो अपना काम कर ही दिया था, हमें तो कुछ भी हो जाता उस टाइम, किसी भी हालात में चले जाते हैं अगर गुरुजी ना होते, क्योंकि उसकी जो जिसने भी जो किया उसकी नेचर तो वैसी ही थी ना, वो तो पहले से रही होगी। अगर गुरुजी बीच में ना होते तो वो क्या होता लाइफ में कह नहीं सकते। गुरुजी का होना बहुत मायने रखता है हम सबके लिए, हमारे शरीर के लिए भी, शरीर के जितने रिश्ते हैं उनके लिए भी, उनसे भी गुरुजी ने पार लगाना है, वो निभाने हैं हमसे ब्लेस करते हुए, और आत्मा के लिए भी जो पता नहीं कितने जन्मों से कहाँ से चल के आई है, यहाँ पहुंची है, और गुरुजी उसको ब्लेस किए जा रहे हैं। नाम तो ये नहीं है, नाम तो पता नहीं क्या होगा। एक बार गुरुजी ने मुझे, मैंने माथा टेका जाके, गुरुजी मुझे कहते हैं और भी छावड़े की हाल है तेरा? मैं देखूं कि कौन छावड़ा, <laughs> इधर उधर देखूं, हमारे साथ एक डॉक्टर छावड़ा जाते थे, मैंने कहा वो तो आए नहीं है, और गुरुजी झूठ थोड़े बोलेंगे, और देख मेरी तरफ रहे हैं। तो मैं जब तक ये पूछूं या कुछ करूं, गुरुजी चलो चलो आगे हो गया। एक बार गुरुजी ने मेरा नाम पूछा तो मैं अपना नाम भी पूरा नहीं बता पाया। माथा टेका जब नए नए गए थे गुरुजी के पास, की ना है तेरा? तो मैंने कहा गुरुजी गौतम। तो बस तब तक इशारा हो गया। और मैं ये कहूँ कि नहीं नहीं पंकज गौतम है, तो तब इतना तो टाइम ही नहीं है। और मैं आगे निकला और बाद में कहूँ यार मैं पूरा नाम भी नहीं बता पाया। तो जो नई संगत है उनको मैं बता रहा हूँ कि उस ऑरा में बैठना, गुरु जी को देखना, वहाँ भूल जाते थे। वो रोशनी जो पूरे ब्रह्मांड को चला रही है, उनके सामने बैठ के कि हम जैसे लोगों की आवाज़ भी क्या ही निकलेगी, जितनी भी निकल रही है वो भी काफ़ी है, लेकिन ये हम भूल जाते थे। तो गुरुजी ने मुझे छाबड़ा कह के भी बुलाया, किसी किसी जन्म में मैं नाम होगा मेरा या कौन था क्या नहीं था मुझे नहीं पता। जब बाबा के साथ जुड़ा हुआ था तो मैं शिरडी गया, जाना हुआ। और जब शिरडी मैं मनमाड़ पहुंचा, जो लोग जुड़े हुए हैं बाबा से मैं उनकी बात कर रहा हूँ, जब मैं वहां मनमाड़ पहुंचा और वहां शिरडी तक का रास्ता एक घंटे का है करीब, उस रास्ते में मुझे ये लग रहा था ये पेड़ पौधे, ये लोग, ये सारा कुछ ना, ये लोग मुझे जानते हैं। और मैं बड़ा रो रहा था, वो रोना आए जा रहा था मुझे, मैं बड़ा रोया। मुझे लग रहा है मैं यहाँ का हूँ, मैं यहाँ कहीं रह चुका हूँ, ये लोग मुझे जानते हैं, ये मेरे अपने हैं। वो पता नहीं मेरे अंदर वो कहाँ से वो चीजें एकदम से आई। कोई भी मुझे दिख रहा था, कोई भी, वो गांव कोई निकलता था कि मैं जोर लगा रहा था कि मैं आ चुका हूँ यहाँ पे, पहले गया मैं पहली बार था इस लाइफ में। तो इसी तरह से जैसे गुरुजी ने छाबड़ा कहा है, तो पता नहीं मैं किस जन्म में कहाँ होऊंगा, किसके साथ कैसे गुरुजी ने मुझे जोड़ रखा होगा, ये गुरुजी ही जानते हैं।
लाइफ को गुरुजी ने हर एक एंगल पे पकड़ा, संभाला, गाइड किया। गुरुजी ने फिर धीरे धीरे लाइफ को आगे बढ़ा के ऑटोबायोग्राफी ऑफ योगी पढ़वाई। हमें इन बुक्स का लेना देना भी नहीं था, कोई मतलब भी नहीं पता था कि ये ऐसी चीज़ें भी होती हैं लाइफ में। और वो पढ़वाई तो उसके, उससे तो अलग ही पता चला कि लाइफ किस तरह से होती है, गुरु का होना कितना ज़रूरी होता है लाइफ में, कितना इम्पोर्टेंट होता है। और लोग भटकते हैं एक गुरु के लिए। यहाँ तो हमें गुरुओं के गुरु और बस सब कुछ ही यही है। अब लगता है कि जितने भी रूप हैं, अवतार हैं, वो सब गुरु जी के ही तो हैं। अलग अलग नाम जरूर हो सकते हैं, लेकिन गुरु जी का वो अंश है। गुरु जी की इजाज़त से ही उनका होना हुआ है आज तक, जब से धरती बनी है, ब्रह्मांड बना है, जो भी कुछ बना हुआ है, तो वो सब हैं। कई लोग कहते हैं कि हम गुरु जी के पास आगे हम किसी मंदिर नहीं जाते, अब पहले हम जाते थे लेकिन अब नहीं जाते। ठीक है, कई लोग जाते हैं, दूसरे मंदिरों में भी जाते हैं और गुरु जी के पास भी जाते हैं। ठीक है, दोनों ही ठीक है। क्योंकि गुरु जी के अगर इस हिसाब से देखा जाए कि गुरु जी के ही वो सारे रूप हैं, गुरु जी का ही अंश अवतार है, तो जो लोग बाकी मंदिरों में जा रहे हैं वो उस भाव से जा रहे हैं तो वो ठीक है। अगर कोई कह रहा है कि गुरु जी में ही तो सारे अवतार हैं, सारे इनसे निकले हुए हैं और कहीं जाने की जरूरत नहीं है, तो वो भी ठीक है। तो दोनों ही ठीक है। तो इसमें किसी भी तरह की कोई बहस नहीं होनी चाहिए कभी भी कि वहाँ भी जाते हैं यहाँ भी जाते हैं, इस तरह से है। गुरुजी ने कहा ही हुआ है, हमने सुना है कि मेरे हर रूप को प्यार करो। ऐसी लाइफ को गुरुजी ने आगे बढ़ाया और आज तक जो है गुरुजी हमें गाइड करते आ रहे हैं, पकड़े हुए हैं। जब 2009 में कुछ इस तरह से हुआ था तो मैं बड़ा रोया था और रोने के बाद बड़े आंसू मेरे इतने निकले थे उन दिनों में, बहुत निकले, बहुत ज़्यादा रोया, क्योंकि वो इतना बड़ा झटका था, बड़ा रोया। और लड़कियां रोएं या लेडीज रोएं तो बात और होती है, लेकिन मैं बड़ा रोया था। गुरुजी ने जब वो ड्रीम में आके मुझे बताया कि वो बहुत बड़ा मास्टर है, उसके काम करने के तरीके अपने हैं, यहाँ कोई किसी का नहीं है, देख ली दुनिया। तो उसके बाद जब ये बोला, मैं रोया नहीं उसके बाद गुरुजी कृपा से कभी भी। जब जब रोया तो गुरुजी ने वो आंसू ही बदल दिए। वो आंसू तब निकलते हैं जब कोई मुझे तकलीफ में लगता है, कोई परेशान लगता है, चाहे वो कोई कोई जीव ही क्यों ना हो, सड़क पे पड़ा हुआ हो, तो बड़े आंसू निकलते हैं। जब कोई तकलीफ में हमें कोई इंसान दिख जाता है तब वो आंसू निकलते हैं। वो गुरुजी ने वो चेंज कर दिया वो सारा, अपने लिए या अपनी खुशी के लिए या अपनी किसी गम के लिए वो नहीं निकलते। ये गुरुजी की कृपा है। गुरुजी ने वो टर्निंग पॉइंट था, वो गुरुजी ने चेंज कर दिया वो सारा कुछ एकदम से।
बहुत कुछ गुरुजी के पास देखने को मिला, जितनी देर गुरुजी ने अपने साथ संग साथ जोड़ा, बुलाया। एक बात ये कि जब गुरुजी सत्संग करवाते थे किसी से वहाँ पे जो मैंने देखा है, तो गुरुजी वो खुद भी सुनते थे, उसको बड़े गौर से सुनते थे। ये मैं नई संगत से कह रहा हूँ कि जब भी हम संगत में आए, सत्संग में आए, तो बहुत ध्यान से हमें सत्संग को सुनना चाहिए, क्योंकि गुरुजी भी अपने सत्संग को ध्यान से सुनते थे। एक बार डॉक्टर पुनीत को उन्होंने बोला, हम बैठे थे, अभी पैंट शर्ट में ही थे गुरुजी, सात और आठ के बीच की बात, एम्पायर स्टेट में ही। तो गुरुजी ने कहा डॉक्टर पुनीत को, चल भी डॉक्टर अपना सत्संग सुना। और वो सुनाने लग गए और ऐसे हम सर्कल सा बनाया, वहाँ बैठ गए। एक लड़की थी, वो सुना, सुन नहीं रही थी, ध्यान नहीं था उसका। तो गुरुजी उसकी तरफ देख रहे थे और गुरुजी ने उसको कहा, चल लगे हो, सुन, लिसन, डॉक्टर की कह रहे हैं। और वो फटाफट आगे को हो गई। और गुरुजी बड़े गौर से देख रहे थे, सुन रहे थे, एक एक चीज को सुन रहे थे। जब डॉक्टर पुनीत ने कहा कि फिर ऐसे ऐसे करके हुआ और मैं बच गया, जबकि कोई चांस नहीं था, गुरुजी ऐसे ऐसे आईब्रोज को, आईब्रोज को अपनी ऐसे करके ना कि देखा फिर, देखा फिर, और हल्की हल्की स्माइल भी थी गुरुजी के चेहरे पे। एक एक वर्ड को गुरुजी ध्यान से सुन रहे थे अपने सत्संग को। और अगर कोई नहीं सुन रहा था तो उसको बोला कि सुन, वो क्या कह रहा है, क्या कह रहा है वो। तो मैं गुरुजी को देख रहा था कि अपना ही सत्संग सुन रहे हैं गुरुजी, किया भी खुद ही और सुन भी खुद ही रहे हैं, लेकिन मायने समझ आते हैं कि गुरुजी के सत्संग की वैल्यू कितनी है। जब भी कोई सत्संग करे तो वो पिन ड्रॉप साइलेंस हो, ध्यान इधर उधर ना हो। ऐसे ये तीन लेडीज को गुरुजी ने डांटा था एक बार मेरे सामने, किसी को सत्संग करने के लिए बोला और वो वहीं पे खुसर फुसर कर रही थी, गुरुजी के पास ही बैठी हुई। सत्संग चल रहा है महाशिव का, जो बड़ी मुश्किल से मिलता है, और वो वहीं उनके पास ही बैठे हुए गद्दी के पास एम्पायर स्टेट में वो खुसर फुसर सी कर रही थी। हम गद्दी के पास इधर को लेफ्ट साइड को बैठे हुए थे। गुरुजी ने दो तीन बार उनको इशारा भी किया इनडायरेक्टली कि समझ जाए, पीछे मुड़ के देखा, लेकिन वो सुना नहीं उन्होंने और वो अपने ही लगी रही। उन्होंने बिल्कुल भी उस चीज़ की कदर नहीं की कि वहाँ सत्संग गुरुजी का चल रहा है और गुरुजी खुद विराजमान है, गुरुजी खुद सुन रहे हैं। फिर गुरुजी ने उनको डांटा, क्या बीबियाँ तेरा खुसर फुसर लाई भी अच्छा लगे हो, सुनो क्या कह रहा। गुरुजी ने बहुत तेजी से डांटा और वो आगे को हुई और उन्होंने सुना उन्होंने, और गुरुजी ने भी पूरा सत्संग सुना। जो पुरानी संगत है उनको पता ही है, वो तो खैर कहने क्या बात है कि गुरुजी अपना सत्संग भी सुनते थे। जो मैंने देखा है मैं वो बता रहा हूँ। तो जब भी सत्संग हो, सत्संग में हम जाएं, जो भी कोई बोल रहा हो आंखें बंद करके उसको सुने, पिन ड्रॉप साइलेंस। जो होस्ट हो उसकी भी ये जिम्मेदारी बनती है। बच्चों को लेके कई बार चले जाते हैं, कोशिश करें कि ना लेके जाएं, जैसा गुरुजी की मर्यादा थी।
गुरु जी जिस तरह से उन्होंने सिस्टम बना रखा था वो सही था कि बच्चे जाके डिस्टर्ब करते हैं और दूसरों का ध्यान भी वो तोड़ देते हैं। कहाँ वो अमृत बरस रहा होता है गुरु जी के सत्संग का और कहाँ बीच में थोड़ी सी डिस्टर्बेंस हो जाती है इन सब चीज़ों की वजह से। अगर गुरु जी ने कहा है कि आठ या नौ साल से ऊपर को लेके आओ, जो वो समझ सके, बैठ सके, बोलने के बाद वो बच्चा भी साथ में बैठ सके उतनी देर, उसको लेके आए। बुजुर्ग को ना लेके आए जो चलना सके और वहाँ बैठ के भी उनके दिक्कत रहे, ध्यान इधर उधर बढ़ता है संगत का फिर, क्योंकि एक कोई आ जाता है तो सारे ब्लेस हो जाते हैं। तो ये अमृत जब भी बरस रहा होता है गुरु जी का सत्संग का, जो जो जहाँ जहाँ भी हो वो जरूर उसी तरह से सुने जिस तरह से गुरु जी के फिजिकल फॉर्म में गुरु जी अपना सत्संग खुद सुनते हैं। आज भी वैसे ही सुनते हैं वो। अदरवाइज उनकी जात के बिना सत्संग हो ही नहीं सकता है, कोई एंटर कर ही नहीं सकता है। एक सत्संग मैं और इस तरह से कर देता हूँ, सुना हुआ सबने है, लेकिन ये कोई नया हो सकता है इसमें उनके लिए। यहाँ हमारे एक डॉक्टर थे, हमें हम उनसे सत्संग किया करते थे, सबसे किया करते थे। वो थोड़े से स्पिरिचुअली एलिवेट समझते थे अपने आप को और कुछ बुक्स ऐसी उठा के रखते थे, तो हमें लगता था कि इनको भी गुरुजी के पास ले चलना चाहिए हमें। एक दिन उनका हमें मुझे फ़ोन आया, कहते मैं दिल्ली में हूँ, बताओ कहाँ है गुरुजी। तो मैंने कहा एम्पायर स्टेट में रहते हैं, बारह बजे का टाइम दिन में। मैंने कहा अभी नहीं मिलेंगे, शाम को मिलेंगे सात बजे। कह रहे कोई बात नहीं, एड्रेस दे दो, मैं अपने आप देख लूँगा। मैंने दे दिया। अगले दिन वो कॉलेज आए। कॉलेज आके मैंने पूछा, हाँ जी डॉक्टर साहब हो गए दर्शन? <laughs> तो उन्होंने मेरी तरफ घूर के देखा, बहुत अजीब सी लुक दी। उन्होंने कहा आ, क्या यार नहीं हुए। मैंने कहा क्यों, क्या हुआ? अरे कहते गया था वहाँ पे, वो कुछ सीढ़ियाँ सी चढ़ के ऐसे ऐसे करके बरामदा सा है, मैंने बेल की, कोई नहीं आया, दोबारा बेल की तो कर्टन हटाया किसी ने खिड़की से और कहा हाँ जी। तो मैंने कहा गुरुजी से मिलना है। तो उन्होंने कहा कि गुरुजी शाम को बैठते हैं सात बजे, शाम को आना, चलो। और एकदम से कह रहे कर्टन ऐसे जोर से मारा उन्होंने। कहते मैंने पूछा कि गुरुजी अंदर ही हैं? कह रहे हाँ अंदर ही है, शाम को आना सात बजे। कहता बताओ यार, दरवाजा खोल देते, कोई इतनी दूर से गया है, दर्शन हो जाते। उन्होंने उसको उस चीज से लिया कि मैं मैंने इतनी बुक्स पढ़ ली हैं, बुक्स भी दिमाग खराब कर देती हैं कि मैं तो जानता हूँ बहुत कुछ, और ये इन्होंने मेरे लिए दरवाजा नहीं खोला। लेकिन दो एक महीने के बाद गुरुजी ने शरीर छोड़ दिया और डॉक्टर साहब ने कॉलेज छोड़ दिया। आज तक हमें भी नहीं पता है वो किधर है। तो वहां जाके वो चूक गए, रह गए दरवाजे के उस तरफ भगवान, इंसान, इजाजत नहीं दी गुरुजी ने। और उनका आम अहम होगा या क्या होगा, ये बुक्स की वो उनके दिमाग में चढ़ी हुई चीज होगी कि दोबारा उन्होंने बात भी नहीं की जाने के लिए उन दो तीन महीनों में। उनको ये लगा कि ये तो मेरी इंसल्ट हो गई। लेकिन देखिए हुक्म उनको भी नहीं हुआ। और ऐसे एक दो सत्संग और भी हैं जब गुरुजी ने वहां जाने नहीं दिया किसी को और बाहर ही रोक दिया।
तो जो भी सत्संग हो रहा है, जब भी कोई सत्संग करता है, बोलता है, सुनता है, वहाँ प्रेजेंस होती है जिसकी जैसे जैसे गुरु जी का वो बुलावा होता है तभी वहाँ तक वो पहुँच पाता है, अदरवाइज नहीं पहुँच पाता। और जब भी इस तरह से हो रहा हो तो उस पर पूरा ध्यान हमें गुरु जी पे ही लगाना चाहिए, चाहे इस तरह के प्लेटफॉर्म्स हों, चाहे फिजिकली बैठे हों, वहाँ तो और भी ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, क्योंकि बहुत तरह की वहाँ पे शोर शराबा भी हो जाता है कई बार, उसको कंट्रोल कर लेना चाहिए, क्योंकि गुरु जी खुद बैठ के अपना सत्संग सुनते हैं, उनकी प्रेजेंस होती है। और ऐसे ही प्रसाद का भी है, जब भी प्रसाद लें उसको बड़े बड़े गौर से। मैं सिंगला अंकल का सुना देता हूँ कि एक बार चाय प्रसाद आंटी ले रहे थे और वो खड़े हो जाते थे, कभी इधर कभी उधर लेके उसको गिलास को सिप ले लेते थे, और गुरुजी वहां से देख रहे थे सारा कुछ, एम्पायर स्टेट में थे, और बेल की गुरुजी ने और बेल किए जा रहे थे, तो सिंगला अंकल किचन के अंदर कोई गए थे अभी चाय प्रसाद दे के, उनकी सेवा वहां लगी रहती थी। और उनको बोला किसी ने कि गुरुजी बुला रहे हैं, और गुरुजी के पास अंकल पहुंचे जाके, पता नहीं अंकल को याद है कि नहीं याद है अभी, तो गुरुजी ने बोला ओ सिंगले, ओ सिंगले बाहर काढ इनू, चाह दा कप चक के कदी इत्थे बैठ रही कदी उत्थे बैठ रही, मैं चाह दी दुकान खोली भी है उरे, बाहर कर इनू। तो सिंगला अंकल ने आके डांटा आंटी को कि बैठ जाओ आप, हमें भी डांट डलवा रहे हो गुरुजी से। तो कहने का मतलब है गुरुजी का कि ये चाय की दुकान नहीं है कि चाय को उस तरह से ले, वो गुरुजी की ब्लेस किया हुआ वो प्रसाद है, बड़े भाग्य से मिलता है, इस जन्म में मिल रहा है, ले लें और उसकी हम कदर भी करें, सत्संग की, सत्संग की कदर करें, गुरुजी के प्रसाद की कदर करें। एक बंदा कोई लाइफ, कोई गुरुजी के पास अगर फैमिली का आ गया तो सारी फैमिली ब्लेस होती है। खींच खींच के ले जाने की कोशिश ना करें, अगर पहुंच जाता है कोई तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं भी पहुंच पा, नहीं पहुंच पाता ना तो निराश होने की जरूरत नहीं है। मैंने आपको सत्संग बताया, मेरे फादर जो नहीं मानते थे उनको गुरुजी ने बचाया, ब्लेस किया, आज तक गुरुजी ने संभाला हुआ है पूरी फैमिली को। गुरुजी की अपार कृपा है कि आज के दिन वो सत्संग भी करवा रहे हैं, अटेंड करवा रहे हैं। आप लोगों की बदौलत आपने ये घड़ियां जो हैं वैल्यूएबल बना दी, पता नहीं कहाँ लगती, किस तरह से लगती। आपका मैं बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ। अलका आंटी और सिंगला अंकल का तो हमेशा ही है, वो तो हमारे बहुत अजीज़ हैं, बहुत ज़्यादा अजीज़ हैं। और आप सबका धन्यवाद करते हुए गुरु जी के बर्थडे की आप सबको बहुत बहुत बधाई। गुरु जी सब पे अपनी कृपा बना के रखें। जय गुरु जी।